आज हम पहले कुल्फी का एक बेस बनाएंगे और उसी कुल्फी के बेस से हम 6 अलग-अलग प्रकार की कुल्फिया बनाएंगे और ये सारी की सारी कुल्फिया एकदम ही रिच और एकदम ही मलाईदार बनेगी ये 6 अलग-अलग प्रकार की कुल्फियों को बनाने के लिए तोड़ी सी मोटी रहने चाहिए ताकि यह जो दूद है इसमें जलेट नहीं अब मैंने यहाँ पर लिया है यह अमूलका –फुल क्रीम मिलक आप चाहो तो यहाँ पर किसी भी ब्रेंड का दूद्ध ऩथप्रसकतेहो लेकिन हो सके तो यहाँ पर आप फुल क्रीम मिल्क का है इस्तमाल करेगा ताकि आपकी जो कुल्फी है वो एकदम ही मलाईदार और एकदम ही गाड़ी बन सके लेकिन अगर आपके पास ये फुल क्रीम मिल्क अवेलेबल नहीं है तो आपके गर में जो भी दूद अवेलेबल हो उससे आप यूज़ कर लीजिए तो मैंने यहाँ पर आज दो लीटर दूद का इस्तमाल किया हुआ है क्योंकि मैं यहाँ पर छे अदगलग प्रकार की कुल्फिया बना रहा हूँ आप चाहो तो यही सेम रेसिपी एक लीटर दूद से भी आसानी से बना सकते हो चले यहाँ पर मैंने दो लीटर दूद इस कड़ाई में डाल दिया है और अब हमें यहाँ पर इस दूद को उबालना है लेकिन यहाँ पर इस दूद को उबालने से पहले हमें यहाँ पर इसमें से थोड़ा दूद एक बोल में ट्रांसवर करना है तो यहाँ पर मैंने तक्रीमन 200 ml जितना दूद एक दूसरे बोल में ट्रांसवर कर लिया है और ऐसा हम क्यों कर रहे हैं यह मैं आपको आगे वीडियो में बताऊंगा अब यह जो अगली ट्रिक में आपको दिखा रहा हूँ यह काफी सारे कुल्फी वाले इस्तमाल करते हैं दूद को फटावट से घाड़ा करने के लिए तो अब जिस बोल में हमने दूद को साइड पर रखा हुआ है उसमें आपको डालना है चार बडी चमच मिल्क पाउडर यदि आपके पास यहाँ पर मिल्क पाउडर नहीं है तो कोई बात नहीं इस कुल्फी को आप बिना मिल्क पाउडर से भी बड़े ही आसानी से बना सकते हो तो ऐसा ज़रूरी नहीं है कि आपको कुल्फी बनाने के लिए milk powder लगेगा ही इसके बिना भी आप कुल्फी बना सकते हो अब इसी के साथ साथ हमें यहाँ पर इसमें डालना है एक बड़ी चमच कॉन स्टार्च यहाँ पर कौन स्टार्च डालने से हमार जो कुल्फी का दूद है तो काफी फटावट से घाड़ा हो जाएगा और milk powder डालने से हमार जो कुल्फी है तो काफी दानेदार बनेगी यह जो step पर यह करना optional है आप इससे नहीं करोगे तो भी चलेगा मैंने यह step आपको इसलिए दिखाया है क्योंकि काफी सार कुल्फी वाले यही ट्रिक का इस्तेमाल करते है अपनी कुल्फी को घाड़ा बनाने के लिए अगर आप यहाँ पर step को follow नहीं करते हो तो आपको कुल्फी के दूद को घाड़ा करने में बस थोड़ा से ज़्यादा टाइम लगेगा अब आपको यहाँ पर इस milk powder को और कॉन स्टाच को इस दूद में अच्छा से mix करना है ध्यान रहे कि इसमें कोई भी lumps नहीं रह जाने चाहिए चले यहाँ पर हमारे जो milk powder और कॉन स्टाच वाला दूद है यह बनकर ready हो जगा है तो अब हमें यहाँ पर इस milk powder और कॉन स्टाच के दूद को यहाँ पर इस कटाई में डालना है और फिर हमें यहाँ पर इस दूद को उबालना है इस दूद को आपको तब तक उबालना है जब तक इसकी तो quantity है वो आदे नहीं हो जाती यानि कि हमने यहाँ पर दो लीटर दूद का अस्तमाल किया हुआ है तो इसका आपको तब तक उबालना है जब तक दूद की quantity एक लीटर नहीं हो जाती और यदि आप चाहते हो कि आपकी जो कुल्फी है वो एकदम ही गाड़ी एकदम ही मलाईदार बने तो आपको यहाँ पर इस दूद को आदे से भी कम यानि कि एक चौथा लेवल तक इसको उबालना पड़ेगा इस दूद को आपको अपको स्लो या मीडियम फ्लैम पर उबालना है और इसको आप बीछ वीच में चला दे भी रहेगा ताकी कई पर जले नहीं और यदि आपके पास टाइम कम है और आप इस दूद को फटावच्झ से उबालना चाहते हो तो आप यहाँ पर इस दूद को high flame पर भी उबाल सकते हो लेकिन एक चीज़ का यहाँ पर ध्यान रखे कि आपको इसको लगातार चलाते जाना पड़ेगा अगर आप इसको लगातार नहीं चलाओगे तो यह जो दूद है यह नीचे चिपक जाएगा और जलने लगेगा शुरू शुरू में तो आपको इस दूद को लगातार चलाते ही जाना पड़ेगा क्योंकि हमने इस पर कॉन स्टार्च डाला हुआ है और कॉन स्टार्च इस कड़ाए के नीचे के तरफ बैठने लगेगा तो ऐसा ना हो इसलिए आप इस दूद को लगातार चलाते रहिए अब यह देखे कि यह जो दूद की कॉन्टीटी है यह कितनी है और जो दूद लगे काफी पतला भी है लेकिन जब हम इसको अच्छे से उबा लेंगे तो इसकी तो कॉन्टीटी है वो भी काफी कम हो जाएगी और जो दूदे यह बहुती गाड़ा बनेगा चले यहाँ पर अब हम इस वीडियो को तुरह से फास्ट फारवर्ड करेंगे और यहाँ पर आप देख सकते हो कि यह जो दूद है इसकी कॉन्टीटी आदी हो चुकी है और इसके उपर काफी अच्छे मलाई भी जम चुकी है और हाँ यहाँ पर जो कड़ाई के साइड पर भी जो मलाई जमी होई है उसको भी आप बीच वीच में निकालते रहिएगा इसी मलाई की वज़े से यह जो दूद है यह काफी गाड़ा और मलाई दार बनेगा जैसे कि आप देख सकते हो कि यह जो दूद है काफी मलाई दार बना हुआ है और पहले से काफी गाड़ा भी हो चुका है अब हमें यहाँ पर इस टालना है 1.5 cup चीनी मैंने यहाँ पर इस नार्मल चीनी का इस्तमाल किया हुआ है आप चाहो थैं यहाँ पर PCOE चीनी यनिकी powdered sugar का बेस्तमाल कर सकते हो यहाँ पर चीनी की मातरा कितनी रखनी है ये आपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़दा कर सकते हो अब हमें यहाँ पर इस चीनी को पूरी तरीके से पिखलने देना है अब यहाँ पर इस दूद को और मलाईदार और घाड़ा बनाने के लिए मैं यहाँ पर ये घर की मलाई का इस्तमाल कर रहा हूँ दूद के ओपर जो मलाईदा जम जाती है उसी का मैंने यहाँ पर स्तमाल किया हूँ और बस्फेरम यहाँ पर इस मलाईदा और दूद को अच्ला मिक्स करेंगे यहाँ पर तो अभी यह दूद है यह काफी गरम है और फिर भी यह का़ड़ा बना हूँ है लेकिन जैसे ही ये दूद थंडा होगा न तो ये अपने आप ही और ज़्यादा गाड़ा बनेगा तो चले यहाँ पर हमारा जो कुलफी का बेज है ये बंद कर रेडी होच का है तो यहाँ पर आपको गैस को बंद कर देना है और सबसे इंपोर्टन चीज यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर यह है कि यहाँ को बंद करने के बाद भी आपको इस दूद को 5 मिट के लिए लगादार चलाते जाना है क्योंकि आपकी जो कड़ाई है वो अभी भी काफी गरम है और अगर आप इसको नहीं चलाओगे तो यह जो दूद है यह जल जाएगा यहाँ पर आप क्या गर सकते हो कि इस दूद को किसी एक पतीले में या फिर दूसरे बरतन में ट्रांसफर कर सकते हो चले यहाँ पर जो कुलफी का बेस है यह रूम टेमपरिचर पर आ चुका है और अब यह काफी गाडा, मलाईदार और बहुत ही दानेदार बना हुआ है अब देखे आपके पास यहाँ पर दो रास्ते है यदि आपको दानेदार कुलफी पसंद है तो आप इस दूद को ऐसे ही इस्तवाल कर सकते हो लेकिन यदि आपके घर में छोटे बच्चे है जनको दानेदार कुलफी पसंद नहीं आती तो फिर आप यहाँ पर क्या कर सकते हो कि इस कुलफी के बेस को आप एक मिक्सर रार में ट्रांसवर कर लीजिए और फिर आपको इसको थोड़े सेकंड्स के लिए ही ब्लेंड करना है और ऐसा करने से यह जो कुलफी का बेस है यह एकदम ही स्मूध हो जाएगा यहाँ पर मैंने इस कुलफी के बेस को जाएगा ब्लेंड कर लिया है और अब यह एकदमी स्मूध हो चुका है तो अब हम यहाँ पर इसी कुलफी के बेस से छे अलग-अलग प्रकार की कुलफिया बनाएंगे तो आज हम यहाँ पर चॉकलेट कुलफी, केसर इलाइची कुलफी, मावा ड्राइ फ्रूट कुलफी, स्ट्रॉबरी कुलफी, विस्ता कुलफी और सभी बच्चों की फेवरिट टूटी फ्रूटी कुलफी यहाँ पर बनाने वाले है सबसे पहले हम यहाँ पर केसर इलाइची कुल्फी बनाएंगे जिसका flavor बहुती बढ़ी आता है तो यहाँ पर इस केसर इलाइची कुल्फी को बनाने के लिए आपको एक छोटे से वॉल में थोड़ा सा दूद लेना है और फिर हम इस दूद के अंदर थोड़ा सा केसर डालेंगे और अब हमें यहाँ पर इस दूद को साइड पर 10 मिट के लिए रइश करने के लिए रखना है ताकि जो केसर का रंग और फ्लेवर है वो इस दूद के अंदर आ जाए अब जो कुलफी का बेस था उसको मैरे इस प्रकार के एक बोल में ट्रांसवर किया हुआ है और फिर जो केसर वाला दूद हमने रेडी किया वा था वो हमें यहाँ पर इसमें डालना है अब इसी के साथ साथ मैं यहाँ पर इस पर डाल रहा हूँ 1-4 टीस्पून इलाइची पाउडर यानि की कार्डमा पाउडर यदि आपको इलाइची पाउडर का टेश पसंद नहीं आता तो आप इससे नहीं डालोगे तो भी चलेगा अब बस हम यहाँ पर इन सबी चीज़ों को अच्छा सा मिक्स करेंगे और फिर इस कुल्फी में एक अच्छा सा रंग लाने के लिए मैं यहाँ पर बिल्कुल थोड़ा सा येलो फूड कलर का इस्तमाल कर रहा हूँ ज़्यादा फूड कलर आपको यहाँ पर इस्तमाल नहीं करना है यहाँ पर दो तीन बूंद फूड कलर की काफी रहेगी यहाँ पर फूड कलर डालना टोटली ऑप्शनल है आप इससे नहीं डालोगे तो भी चलेगा क्योंकि इस से कुछ टेश्ट में तो फरक पढ़ने वाला है नहीं तो वस जैसे कि आप देख सकते हो कि यहाँ पर जो केसर इलाजी कुलफी का दूद है यह बन कर रेडी हो चका है तो अब हम यहाँ पर इस दूद को इस फरकार के एक कुलफी के मोल्ड में ट्रांसफर करेंगे यदि आपके पास ऐसा कुलफी मोल्ड नहीं है तो आप किसी भी ऐसे छोटे गलास का इस्तमाल कर सकते हो या फिर आप इस कुलफी को एक कटरी के अंदर भी जमा सकते हो उसी का यहाँ पर इस्तमाल किया हुआ है एक बॉल में मैं यहाँ पर इस कुलफी के बेस को डाला हुआ था और इसी में हमें यहाँ पर इस डेरी मिल्क के टुकडो को डालना है आप चाहो तो यहाँ पर इस डेरी मिल्क को एक बार मेल्ट करके भी इस्तमाल कर सकते हो अब इसमें हमें यहाँ पर डालना है एक बड़ी चमच कोको पाॉडर यदि इस टाइम पर आपके पस कोको पाॉडर अवेलेबल नहीं है तो फिर आप यहाँ पर किसी भी चॉकलेट बिस्किट को एक बार ग्राइड कर लीजए और उसका पाउडर आप यहाँ पर अस्समाल कर सकते हो अब बस हमें यहाँ पर इसको अच्छा मिक्स करना है और गर्मी के कारण यह जो डेरे मल्क है यह अपने आप ही यहाँ पर मिल्ट हो जाएगी चले यहाँ पर जो चौकलेट कुलफी का बेज है यह भी बनकर रेडी हो जगा है तो इस चौकलेट कुलफी बेज को हम एक कटोरी में ट्रांसफर करेंगे और फिर इसके उपर मैं यह घर में बनाई हुई चौको चिपस यहाँ पर डाल रहा हूँ यहाँ पर जो चौको चिपस है इनको घर में बनाने के लिए आपको यहाँ पर एक ऐसा पतिला लेना है और इस पतिले में हम लगबग 2 या 3 दाल सतना पानी एट करेंगे और इस पानी को हम एक बार उबलने देंगे पानी जब एक बार उबलना शुरू हो जाए तब आपको यहाँ पर इसके उपर इस प्रकार का एक बोल रखना है और फिर हम इस मैट करेंगे आदा कब डाक चौकलेट और फिर हम यहाँ पर इस डाक चौकलेट को पूरी तरह के से मेल्ट होने देंगे चले यहाँ पर इस चौकलेट है यह अच्छी तरह के से मेल्ट होच की है तब आपको यहाँ पर इस मेल्ट की उई चौकलेट को एक पाइपेंग बैग में या फर किसी भी एक दूद की थैली या किसी एक प्लास्टिक बैग में ट्रांसफर करना है और फिर इस piping bag में आपको बिल्कुल छोटा सा एक छेद बनाना है और फिर इस melt क्यों चोकलेट को आपको किसी भी एक ट्रे में या फिर एक प्लेट में इस प्रकार से डालना है यह जो चोको चिप्स बनाने का काम है यह आप अपने बच्चों को दे सकते हो उन्हें ये काम करने बहुत ही मज़ा आएगा और साथ ही साथ उनका टाइम भी अच्छल स्पेंड हो जाएगा यदि आपको पास पाइपिंग बैग अविलेबल नहीं है तो इस प्रकार से आप दूद की थैली से भी इसको बना सकते हो बस इसी तरह मैंने ये सारी चोको चिप्स बनाकर रेडी कर ली होई है चले अब अब आपको यहाँ पर इस चोको चिप्स को फ्रीजर में 10 मिट के लिए रखना है ताकि अचल सेट हो जाए यहाँ पर तकरिमन 10 मिट हो चकी है और जैसकर अब देख सकते हो कि यह जो चोको चिप्स है ये बहुत ही अचल सेट हो चकी है तो देखाना आपने की घर पर चोकोजफ्स बनाना कितना आसान है अब बारी आती है पिस्टा कुलफी बनाने की तो यहाँ पर पिस्टा कुलफी को बनाने के लिए मैंने एक बॉल में थोड़ से कुलफी बेस लिया हुआ है और अब हम यहाँ पर स्मैट करेंगे बारी कट्कियों पिस्टा वैसे देखा जाँ तो मार्केट में पिस्टा का एसेंस भी आता है तो आप उसका भी यहाँ पर इस्तमाल कर सकते हो मैं यहाँ पर सिर्फ यह थोड़ से बारी कट्कियों पिस्टा डाल रहा हूँ और थोड़ा से पिस्ता मैंने साइड पर बज़ा कर रखे हुए है जिसको हम कुल्फी के उपर की तरफ लगाएंगे और अब इस कुल्फी में एक अच्छा कलर लाने के लिए मैं यहाँ पर इसमें बिल्कुल थोड़ा सा ग्रीन फूड कलर डाल रहा हूँ हमें बस यहाँ पर फूड कलगे दो या तीन ड्रॉप्स का है इस्तमाल करना है और जिसके आप देख सकते हो कि यहाँ पर जो पिस्ता कुल्फी का बेज है यह भी बनकर रेडी होचका है तो इस पिस्ता कुल्फी के दूद को भी हम यहाँ पर एक कटोरी में और एक कुल्फी के मोल में ट्रांसफर करेंगे और इस कुल्फी के उपर हम थोड़ा सा और पिस्ता डालेंगे ताकि यह दिखने में और अट्रेक्टिव लग सके अब हम बनाएंगे mix dry fruit मावा कुलफी तो यहाँ पर इसको बनाने के लिए आपको थोड़ा सा कुलफी का base एक mixer जार में डालना है और इसी में हम add करेंगे एक बड़ी चमच मावा यही आप यह जाना चाहते हो कि आप घर पर मावा कैसे बना सकते हो तो उसके वीडियो के लिंक मैं आपको इंचे description box में जिर दूँगा और इसी के साथ साथ हम इसमें 140 टीस्पून इलाइची पाउडर यानि की काड़ाम पाउडर यहाँ पर डालेंगे ठाकि इसका जो flavor है वो काफी बड़ी हाँ है और बस फिर हम यहाँ पर इसको एक बार blend करना है तो चलिए यहाँ पर जो मावा कुल्फी का बेस है यह बनकर रेडी होच का है तो इसको मैं कटोरी में ट्रांसफर करेंगे और फिर हम यहाँ पर इसमें कुछ ड्राइफरूट साथ करेंगे तो मैंने यहाँ पर यह थोड़ सा बडाम, काजू और पिस्ता का इस्तमाल किया हुआ है और बस इसी तरह हम इस मावा कुल्फी के बेस को एक कुल्फी मोल्ट के अंदर भी ट्रांसफर करेंगे और इसके उपर भी हमें यह ड्राइफरूट साथ करने है चली अब हम बनाएंगे बच्चों की फेवरेट टूटी फ्रूटी कुल्फी तो यहाँ पर मैंने एक बोल के अंदर थोड़ सा कुल्फी बेश डाला हुआ है और अब हम यहाँ पर स्मैट करेंगे आदा छोड़ी चमच वैनिला एसेंस और इसी के साथ साथ मैं हाँ पर इस पर डाल रहा हूँ थोड़ी सी टूटी फ्रूटी और यह टूटी फ्रूटी है यह मैंने घर पर ही बनाई है यह आप भी यह जानना चाते हो कि आप घर पर टूटी फ्रूटी कैसे बना सकते हो तो इसका मैंने वीडियो बनाया हुआ है और इसके वीडियो के लिंक मैं आपको इचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा चले यहाँ पर जो टूटी फ्रूटी कुल्फी का दूद है ये भी रेडी होच का है तो इसको भी हमें कटोरी में और एक कुल्फी के मोल्ड के अंदर ट्रांसफर करेंगे और फिर आप चाहो तो इसके उपर भी थोड़ी सी टूटी फूटी लगा सकते हो अब बारी आती है स्ट्रॉबरी कुल्फी बनाने की तो यहाँ पर ये स्ट्रॉबरी कुल्फी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर जो कुल्फी का बेस इसको एक बाल में ट्रांसफर कर लिया है और अब हम इस मैट करेंगे स्ट्रॉबरी एसेंस यदि आपके पास स्ट्रॉबरी एसेंस नहीं है तो आप श्रॉबरी का पल्ट या फिर श्रॉबरी का तो सिरा पाता है उसका भी यहाँ पर रस्तमाल कर सकते हो और बाई चांस आपके पास इस वक्त स्टॉबरी है तो आप उसको बारिक बारिक चॉप करके यहाँ पर रस्तमाल कर सकते हो चले यहाँ पर तो श्रॉबरी कुलफी का बेज है ये भी बनकर रेडी होच का है तो इसको भी मैंने इस प्रकार की एक कटोरी में ट्रांसफर कर लिया है और फिर मैं यहाँ पर इसके अंदर कुछ लाल कलगी टूटी फ्रूटी हाँ पर डाल रहा हूँ चले यहाँ पर हमारी सारी की सारी छे कुलफी बनकर रेडी होच की है और इनको मैंने इस प्रकार के एक मोल्ड में और कटोरी में ट्रांसफर कर लिया है तो अब आपको यहाँ पर इस कुलफी मोल्ड के उपर इस प्रकार का एक बटर पेपर लगाना है आप चाहोते हैं आपर बटर पेपर के बज़ाए किसे एक प्लास्टिक शीट या फिर सिल्वर फॉयल का भी इस्तेमाल कर सकते हो और फिर हम इसके उपर इस प्रकार का एक रबर बैंड लगाएंगे और फिर इस बटर पेपर के ठीक बीच में आपको एक चाकू के साहिता से छेद करना है और इसके अंदर हम एक आइस क्रीम या फिर कुलफी के स्टिक रखेंगे उसी तरह आपको यहाँ पर इस कटोरी के उपर भी इस प्रकार का एक बटर पेपर या फिर सिल्वर फॉयल पेपर का इस्तेमाल करना है और इस पर भी हम यह रबर बैंड लगाएंगे चले यहाँ पर मैंने सभी कुलफी के उपर इस बटर पेपर लगा लिया है और फिर इस कुलफी को इस मोल्ड में से आसानी से निकालने के लिए आपको यहाँ पर एक ग्लास में थोड़सा गुनगुना पानी लेना है और फिर इस कुलफी के मोल्ड को हम इस गुनगुने पानी में सिर्फ 5 सेकेंड के लिए रखेंगे और बस आपकी जो कुलफी है वो बहुत ही आसनी से इसमें से बाहर निकल जाएगी यदि आपको यहाँ पर एक गुनगुना पानी का अस्तमाल नहीं करना है तो फिर आप इस कुलफी के मोल्ड को अपने दोनों हातों के बीच में रख कर ऐसे गिस सकते हो और आपके हाथों की गर्मी से ही जो कुलफी है यह इस कुलफी के मोल्ड में से बहुत ही आसनी से निकल जाएगी और जिन कुलफी को आमने कटवरी में भी सेट करने के लिए रखा हुआ था वो भी बहुत ही अच्छी से सेट हुचिकी है यह सारी की सारी कुलφिया बहुत ही रची से जमी हुई है और इसका टेक्श्र, टेस्ट बिलकुल वैसा ही आता है जैसे कि आपको मारकेट की कुल्फियों में मिलता है तो कैसी लगी आपको ये कुलफी की रेस्पी अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसको लाइक और शेयर जरूर करना और आपको और कौन कौन सी कुलफी या फिर आइसक्रीम की रेस्पी जाननी है ये भी आप मुझे कमेंट्स में जरूर लिख कर बताईए